हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sci fi study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग थेल्स प्रमेय का विलोम पढ़ने वाले हैं। यह आपका अध्याय सिक्स का प्रमेय नंबर टू है। पिछली वीडियो में थेल्स प्रमेय पूरा समझ चुके थे, उसको बहुत ही आसान भाषा में ट्रिक के माध्यम से हमने आपको समझाया हुआ था। अगर वह वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। इस वीडियो में हम लोग थेल्स प्रमेय का विलोम समझने वाले हैं। साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि यहाँ पे जो भी सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है वह न्यू सिलेबस 2024-25 के लिए जो जारी किया गया उसके हिसाब से कंप्लीट करवाया जा रहा है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एक कथन आपको स्टेटमेंट दिया हुआ है कि जब कोई रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती हो तो यह रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। देखिए प्रश्न में क्या बोला हुआ है यहाँ पे, जब कोई रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को, ठीक है ना, समान अनुपात में विभाजित करती है, ठीक है, जब कोई रेखा किसी त्रिभुज की, तो वह त्रिभुज कौन सा है, ए बी सी, ठीक है, दो भुजाओं को, ठीक है ना, बोला हुआ है ना, दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। दो भुजाएं कौन कौन सी हैं, ए बी और ए सी। यहाँ पे ए बी पे बिंदु डी है और ए सी पे बिंदु ई है, और यह दोनों को समान अनुपात में इस प्रकार विभाजित करती है कि ए डी बटे में डी बी बराबर है ए ई बटे में ई सी के, ठीक है, ए डी बटे में डी बी बराबर है ए ई बटे में ई सी के। अब आपसे सिद्ध क्या करना है कि यह रेखा तीसरी भुजा के समांतर है, यानी तीसरी भुजा कौन सी हुई, बी सी। तो यहां पे आपको सिद्ध करना है कि डी ई बी सी के समांतर है, यह आपको सिद्ध करना है। यानी दिया हुआ में क्या लिखेंगे, दिया है कि त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं ए बी और ए सी पर दो बिंदु क्रमशः डी तथा ई इस प्रकार हैं कि ए डी बटे में डी बी बराबर है ए ई बटे में ई सी के, ठीक है। अब यहाँ पे यह जो रेड वाली लाइन देख रहे हैं, यह हमने रचना में किया। रचना में हमने क्या किया कि डी से एक रेखा डी एफ खींचा जो कि बी सी के समांतर है, ठीक है ना, डी एफ खींचा जो कि यह बी सी जो लाइन है उसके समांतर है। डी से एक रेखा डी एफ खींचा जो कि बी सी के समांतर है और जो ए सी लाइन को बिंदु एफ पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, यह रचना में हमने किया। तो अब यहाँ पे इतनी चीजें लिखते हैं, यहाँ पे दिया है और रचना में, और सिद्ध आपको हमने बता दिया, सिद्ध करना है कि डीई समांतर है बीसी के। तो अब यहाँ पे लिखते हैं, तो देखिए दिया में जो चीजें आपको बताया हुआ यहाँ पे लिख दिया। क्या लिखा, त्रिभुज एबीसी की भुजाओं एबी और एसी पर दो बिंदु क्रमशः डी तथा ई इस प्रकार हैं कि एडी बटे में डीबी बराबर एई बटे में ईसी। जो चीजें आपको बताया वही चीजें यहाँ पे लिख दिया। सिद्ध क्या करना है कि डीई समांतर है बीसी के, यह सिद्ध करना है। रचना में देखिए हमने क्या लिखा, रचना में हमने लिखा कि डी से डी से एक रेखा डीएफ समांतर बीसी, यह समांतर का चिन्ह है, डीएफ समांतर बीसी खींचा जो एसी को बिंदु एफ पर प्रतिच्छेद करती है। यानी यह जो रेखा है डी एफ वह बीसी के समांतर खींचा, जो कि एसी लाइन को बिंदु एफ पर क्या करती है, प्रतिच्छेद करती है। ठीक है, अब यहां से उपपत्ति, उपपत्ति में देखिए क्या लिखेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले जो चीज दिया है उसी को लिखेंगे। तो यहां पे एडी बटे में डीबी यह दिया हुआ है, तो यहां पे लिखेंगे एडी बटे में डीबी बराबर है यह एई बटे में ईसी, और यहां पे आप लिख देंगे दिया है, क्योंकि यह चीजें हमें पता है, दिया है। ठीक है, दिया है। इसको हम लोग क्या कर लेंगे स्टूडेंट्स, समीकरण फर्स्ट बना लेंगे। अब देखिए, अब यहां से क्या करेंगे, थेल्स प्रमेय से आप चित्र में देख रहे हैं, थेल्स प्रमेय से देखिए, थेल्स प्रमेय से आप क्या देख रहे हैं कि चित्र में एडी बटे में डीबी बराबर होगा एएफ बटे में एफसी के। ठीक है, थेल्स प्रमेय से आप क्या देख रहे हैं कि एडी बटे में डीबी बराबर होगा एएफ बटे में एफसी के। तो अब यहां पे वही चीज लिखेंगे, देखिए एडी, एडी बटे में डीबी, एडी बटे में डीबी बराबर होगा एएफ बटे में एफसी के। ठीक है, एएफ बटे में एफसी के, तो एएफ बटे में एफसी। ठीक है, इसको समीकरण दो बना लेंगे। ठीक है, अब देखिए समीकरण एक और दो से आप देख रहे हैं, समीकरण एक और दो से आप क्या देख रहे हैं कि यहां पे यह वाला जो पक्ष है वह बराबर है, यानी जो लेफ्ट साइड है वह दोनों क्या है, बराबर है। और जब भी किसी समीकरण का एक पक्ष बराबर होता है तो दोनों वह समीकरण मतलब क्या हो जाता है, आपस में बराबर हो जाता है, यानी दोनों पक्ष उसका बराबर हो जाएगा। यानी इधर एडी बटे में डीबी, इधर भी एडी बटे में डीबी, तो हम कह सकते हैं कि एई बटे में ईसी बराबर होगा एएफ बटे में एफसी के। तो अब यहां पे लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, क्या लिखेंगे, समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से हम क्या लिख सकते हैं, ए ई बटे में ई सी, ए ई बटे में ई सी बराबर होगा ए एफ बटे में एफ सी के, ए, ए एफ बटे में एफ सी। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब यहां से क्या करना है आपको, यहां से दोनों पक्षों में एक जोड़ देंगे, और कोई सेम नंबर अगर दोनों पक्षों में जोड़ा जाता है तो उसके मान में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, तो यहां पे लिखेंगे दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, दोनों, दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, एक जोड़ने पर। अब जब दोनों पक्षों में एक जोड़ेंगे देखिए क्या मिलेगा यहां से, देखिए ए ई बटे में ई सी प्लस वन बराबर ए एफ बटे में एफ सी प्लस वन। अब यह क्या हो जाता है, देखिए इसका इसमें गुणा हो जाएगा और पूरे के बटे में ई सी हो जाएगा। वैसे यहाँ पे इसका इसमें गुणा और पूरे के बटे में ए एफ हो जाएगा। तो अब यहाँ से यह क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से ए ई बटे में ए ई प्लस ई सी, यहाँ से क्या हो जाएगा ए ई प्लस ई सी, इसका इसमें गुणा हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो ए ई प्लस ई सी बटे में ई सी बराबर ए एफ बटे में F C, A F plus F C यहाँ पे और बटे में एफ सी, ठीक है। अब यहाँ से एक बार चित्र को देख लीजिए, ठीक है। यहाँ से यह लाइन आपको उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गई होगी। इसका हमने इसमें गुणा कर दिया तो क्या हो गया, ए ई प्लस ई सी बटे में ई सी, यहाँ पे A F plus F C बटे में एफ सी। अब एक बार चित्र को देखिए, ए ई प्लस ई सी को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ से देखिए ए ई प्लस ई सी, देखिए ए ई प्लस ई सी यानी देखिए यहाँ पे ए ई और ई सी, यहाँ से इसको और इसको या पूरे को मिलाकर हम क्या लिख सकते हैं, ए सी लिख सकते हैं। ए ई प्लस ई सी को हम क्या लिख सकते हैं, ए सी, ठीक है। और फिर यहां से ए एफ और एफ सी को भी क्या लिख सकते हैं, ए सी। यानी यहां से हमें क्या मिल जाएगा, यहां पे देखिए अब लिखते हैं तो यहां से हमें क्या मिल जाएगा, ए सी बटे में ई सी, यानी ए ई प्लस ई सी को भी हम ए सी लिख सकते हैं और ए एफ प्लस एफ सी को भी क्या लिख सकते हैं, ए सी लिख सकते हैं। तो यहां से हम, हम क्या लिख सकते हैं कि ए सी बटे में ई सी, ए सी बटे में ई सी बराबर ए सी बटे में एफ सी, ठीक है। अब यहाँ पे जब यह दोनों बराबर हो गए तो अब हमें क्या होगा, यहाँ पे ई सी जो है एफ सी के बराबर होगा, क्योंकि दोनों क्या हैं, दोनों हर में हैं, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। हम चाहें तो इसको अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, हल करेंगे तो ई सी एफ सी के बराबर होगा, क्योंकि ए सी से ए सी कट जाएगा और ई सी बराबर एफ सी हो जाएगा। तो यहाँ से हम इसको मान लीजिए अगर समीकरण तीन बना लेते हैं, ठीक है, तो हम लिख सकते हैं समीकरण तीन से, देखिए समीकरण तीन से, समीकरण तीन से ई सी बराबर एफ सी, ठीक है। समीकरण तीन से क्या लिख सकते हैं, ई सी बराबर एफ सी, ठीक है। अब चित्र एक बार देखिए, जब ई सी और एफ सी बराबर हो गए तो हम क्या कह सकते हैं, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ई सी और एफ सी बराबर हो गए, यानी जो एफ बिंदु है यह, वह किस पे स्थित है, जो डी एफ है वह डी ई पे स्थित है, क्योंकि यह दोनों लाइनें आपस में संपाती होंगी। देखिए यहां से ध्यान से समझ लीजिए, नीचे आपका क्या आया कि जो ई सी है वही बराबर है एफ सी के, यानी जब यह, यह भी और यह ई सी और एफ सी दोनों बराबर हैं, यानी यह जो बिंदु एफ है वह किस पे स्थित है, इस लाइन पे स्थित है। यानी यहां से कह सकते हैं कि जो डी ई है और डी एफ है, ठीक है ना। जो डीई है, जो डीई लाइन है और डीएफ लाइन है, दोनों संपाती है। संपाती का मतलब क्या होता है कि बिल्कुल इस लाइन पे स्थित होना, ठीक है ना। कोई एक लाइन जब किसी दूसरी लाइन पे स्थित होती है तो हम कहते हैं कि वह दोनों लाइनें क्या हैं, संपाती हैं। तो यहाँ पे जो डीई है और डीएफ है वह संपाती है, और जब यह संपाती है तो हमने माना क्या था, हमने यहाँ पे रचना में लिखा हुआ था, रचना में क्या लिखा था कि डी से एक रेखा डीएफ समांतर बीसी खींचा, डीएफ समांतर बीसी खींचा। अब जब यह दोनों संपाती हो गई तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि जो डीई है वह बीसी के क्या हो जाएगा, समांतर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप समझ गए होंगे। फिर से एक बार समझ लीजिए, आपका नीचे समीकरण तीन से आया कि ईसी और ईएफ आपस में बराबर हैं। जब यह दोनों बराबर हैं यानी आपका जो बिंदु एफ है वह इस बिंदु पे स्थित है, ठीक है ना, स्थित है क्योंकि दोनों बराबर हैं। जब यह स्थित है यानी यहां से हम कह सकते हैं कि डीएफ और डीई रेखा संपाती हैं, यानी जो डीएफ रेखा है बिंदु डीएफ रेखा बिंदु डीई पे स्थित है, संपाती है इसलिए बिंदु डीई पे स्थित है। और जब बिंदु डीई पे स्थित है तो जब हमने यहाँ पे लिखा हुआ है कि डीएफ समांतर बीसी है तो डीएफ को हम क्या लिख सकते हैं, डीई समांतर बीसी भी लिख सकते हैं। तो अब यहां से हम यहाँ पे लिखेंगे अतः, अतः, अतः देखिए, अतः, अतः डीई समांतर बीसी, और यही आपको सिद्ध करना था, ठीक है ना, यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। तो यहां पे लिख देंगे इति सिद्धम, इति सिद्धम, ठीक है, यह सिद्ध हुआ। उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स की पूरी बात आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। और अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।